जैन बच्चों इसमें आप लोग महमनाई स्चुट के यूटूब चैनल से जुड़े हुए हैं और इस चैनल में मैं आप सबका स्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लॉस 10th CBSC Mathematics के 13th chapter Surface Area and Volume के exercise 13.2 के question number 7 को देखने जा रहे हैं आप सभी लोग बुक कोने question number 7 देखें हैं ये पूरी exercise ही important है उनमें से ये question number 7 एक तो और important है इनको आप ध्यान पुरुबग देखें क्या दिया है A solid consisting of a right circular cone of height 120 cm and radius 60 cm देखिए क्या कहा जा रहा है कि एक solid है जो cone के shape का है और इस cone का height दिया हुआ है ये 120 cm दिया हुआ है और इसका radius है इस cone का radius आप सामने देखें ये cone का radius हो जाएगा और ये 60 cm दिया हुआ है अहां देखिए standing on a hemisphere of radius 60 cm is placed upright the right circular cylinder full of water such that it touches the bottom bottom अब जरा ध्यान से समझे क्या कहा जा रहा है ये जो cone है इस cone को एक hemispherical दूसरा solid है जो hemispheres है और इसका भी radius दिया हुआ है 60 cm तो ध्यान दिजिएगा ये जो hemispheres है इसका भी radius 60 cm है तो अगर ये radius है तो ये part भी radius है ये part भी radius है it means this this is 60 cm and this is also 60 cm ये जितने हैं ये तीनों radius है और ये तीनों 60 cm के है और फिर देखें ये आप से कहा जा रहा है कि ये जो cone है इस cone को एक hemispheres के ओपर रखा गया है और रख करके ये solid बनाया गया है अब इस solid को क्या किया गया है कि एक cylinder देखिए ये जो आप देख रहे हैं ये एक cylinder है और ये cylinder full of water है ये water से भरा हुआ है ये cylinder water से भरा हुआ है और ये जो solid है इस solid को उस cylinder के अंदर डाल दिया जा रहा है तो जब डाल देंगे तो जितना इस solid का volume होगा उस volume के equal इसमें जो water present है वो water outside आजाएगा बाहर आजाएगा अब देखें आप से क्या पूछा जा रहा है find the volume of water left in cylinder इस cylinder में जो water left यानि जो water बचा हुआ है उसका volume कितना होगा तो जब देखिए water कहां बचा हुआ है तो water का जो बचा हुआ जो left है वो ये है यहाँ पर water रह जाएगा ये पहले जो पूरा cylinder था ये full of water था ये cylinder पूरा water से full था लेकिन इसके अंदर जब इस solid को डाला गया तो solid के डालने से जो water था water निकल गया और जो left water बचा है इस left water का volume आप से पूचा जा रहा है लेकिन एक बात और इस solid को इस cylinder के अंदर ऐसे रखा जा रहा है कि इसके bottom को ये touch करें तो bottom को touch करेंगा और upper part जो होगा वो upper part को touch करेंगा if the radius of the cylinder is 60 cm ये जो cylinder है इस cylinder का भी radius 60 cm है लेकिन cylinder का जो height है cylinder का height आपको दिया हुआ है 180 cm ये cylinder का height आपको दिया हुआ है अब ज़रा आप ध्यान पुरुबक देखे question में 2-3 बाते जो रिमरकेबुल हैं उसको हमें ध्यान देना होगा पहली चीज़ ये कि cylinder का radius 60 cm है हेमी sphere का radius 60 cm है कोन का जो radius है कोन के base का जो radius है वो भी 60 cm है इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीनों है उनका base जो है वो same shape का है अब देखें तो आप से पूछा जा रहा है कि यहाँ जो left water है left water का volume क्या होगा ये आप से पूछा जा रहा है तो एक बात आप समझ लेजिए अगर हम लोग ये cylinder का volume find कर लें इसके बाद कोन का volume find कर लें और ये जो हेमी sphere है इसका volume find कर लें और दोनों के volume को add करके अगर cylinder के volume में से minus कर देंगे तो ये जो left water होगा इसका volume हमको मालुम हो जाएगा तो सबसे पहले देखे कुछ बाते हम नोट करते हैं ये height आप कोन को हम small h assume कर लेते हैं small h is equal to 120 cm और ये जो cylinder का height है नहीं cylinder के height को capital h से represent कर लेते हैं capital h is equal to 120 cm और हर जगर radius देख रहे हैं कि हर जगर radius से मैं तो radius r is equal to दिया हुआ है 60 cm अब हम find करने जा रहे हैं देखे हैं कि volume of left water in the cylinder ये आप से पूछा जा रहा है तो चलिए हम लोग find करते हैं volume of the volume of the of the water left water left in cylinder left in cylinder अब देखिए है हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले cylinder का volume हम find करते हैं तो cylinder का volume होता है pi r square h तो ये हो जाएगा pi r square और cylinder के height को हम capital h assume किये है capital h pi r square h ये volume of cylinder निकला अब ही देखिए कौन का volume तो कौन का volume होगा 1 by 3 pi r square h इसके volume को हम small h assume किये हैं और प्लस ज़रा धियान परवग देखें हेमी sphere का volume तो sphere का volume तो 4 by 3 pi r cube होता है लेकिन हेमी sphere तो half हो जाएगा ये हो जाएगा 2 by 3 pi r cube अब ज़रा धियान परवग देखें ये हमने क्या किया ये कौन का volume है ये हेमी sphere का volume है हमने दोनों को add कर लिया और ये total volume है ये cylinder का total volume है ये तो cylinder के total volume में से अगर इन दोनों के sum को हम minus कर देंगे तो remaining water हम लोगों को find हो जाएगा अब चले देखते हैं यहाँ पर इसको तुछा solve कर लेते हैं तो pi r square capital h minus देखिए इसमें से कामन हम लोगों को क्या मिल रहा है 1 by 3 pi r square हम कामन ले सकते हैं 1 by 3 pi r square अगर हम कामन ले ले तो देखिए क्या बच रहा है यह यच बच रहा है और देखिए 1 by 3 1 by 3 pi r square निकल चुका है तो अब ही हो गया आपका 2 par अब देखिए अब हम यहां से अच्छा अब जो है कामन लेने से benefit यह होता है कि question हम लोगों का easy हो जाता है और जादे इस पे discover नहीं करता है अब इसके बाद देखिए pi r square यहां भी है pi r square यहां भी है अब हम चाहे तो दोनों में से कामन ले सकते हैं तो यह pi r square हम कामन ले लेते हैं तो h minus 1 by 3 pi r square कामन हैं तो यह हो जाएगा h plus 2 r अब इसको हम solve करेंगे सब की value put करेंगे और put करके इसको हम solve करेंगे तो volume of the water left in the cylinder हम लोगों को find हो जाएगा चलिए हम value रखते हैं pi की value आपको दी नहीं गई है तो हम रख लेते हैं 22 by 7 और फिर r काई square r की value 60 है तो 60 का square हम कर सकते हैं 3600 हो जाएगा capital h height of the cylinder यह है आपका 180 और minus 1 by 3 h height of the cone यह है आपका 120 और plus 2 into a small r 60 यह हो गया 60 चलिए शाल्ब करते हैं इसको तो अब यहाँ कुछ कटने लाइक है नहीं कटने लाइक होता तो इसको कट कर देते यह 22 by 7 into 3600 और यह है 180 minus रह यह देखे आप यहाँ यह 120 और 6 into 2 120 तो 120 plus 120 240 हो जाएगा तो यह हो गया आपका 240 by 3 फिर देखे इसको solve करते हैं यह हो गया 22 by 7 अच्छा एक चीश अब आपको बता दे हैं कि यहाँ कुछ कटन लाइक दिखने रहा है तो हम एक काम करते हैं कि 22 को हम 7 से divide ही कर देते हैं क्योंकि 7 से कुछ नहीं कटेगा तो 7 से हम divide ही कर देते हैं तो 3.14 हो जाएगा तो 22 upon 7 3.14 into हो गया 3600 अब देखिए जरा यहाँ क्या होगा यह हो गया आपका 180 minus 3 से कट कर देंगे तो यह हो जाएगा 80 फिर हम आगे बढ़ते हैं क्या होगा अच्छा एक काम और करते हैं यह 3.14 into 3600 और फिर यहाँ पर जो है 180 minus 80 करेंगे तो यह हो जाएगा 100 अब 100 से आप 3.14 को multiply कर दीजिए तो 100 से 3.14 को multiply कर देंगे तो 314 और इंटु यह हो जाएगा आपका 3600 सेंटी मीटर क्यूब अच्छे यह तो सेंटी मीटर क्यूब में है अगर मीटर क्यूब में convert करना होता तो क्या करते हैं सपोज किजिए कि यह मीटर क्यूब में हमको इसे convert करना है तो मीटर क्यूब में convert करने के लिए लेकिन एक काम करें सबसे पहले हम लोग इसका multiplication कर लेते हैं इसके बाद इसको हम फिर meter cube में convert कर देंगे तो अब देखें यहाँ पर यह जो multiplication अब आ रहा है 314 into 3600 का तो यह multiplication आ रहा है आपका 11 log 30,400 cm cube अब देखें हम करते क्या है cm cube को meter cube में convert कर देते हैं तो आपको मालूम है कि cm को meter में convert करने के लिए 100 से डिवाइड करते हैं लेकिन अगर cm2 को meter square में convert करना हो तो 100 into 100 से डिवाइड करते हैं लेकिन cm3 को अगर meter cube में convert करना हो तो 100 into 100 into 100 से डिवाइड करते हैं तो अब देखें क्या हो जाएगा हम इसमें 100 into 100 देखे 100 into 100 into 100 से डिवाइड कर देंगे अब देखिए आप 20 से 20 कैंसिल हो गया अब ये 100 into 100 यानि 40 है तो 40 से अगर हम डिवाइड कर देंगे तो 4 डिजिट डेसिमल इधर आ जाएगा 1.1304 ये मीटर क्यूब हो जाएगा तो इस पकार आपसे यही पूछा जा रहा था कि इस सिलिंडर में जो लेफ्ट वाटर है या रिमैनिंग वाटर है उसका वाल्यूम क्या होगा तो उसका वाल्यूम 1.1304 मीटर क्यूब के एक्वल होगा देखते हैं क्वेस्चन नुबर 8 को क्वेस्चन नुबर 8 में दिया है एस फेरिकल ग्लास वैसल ग्लास का कोई वैसल है ये इस फेरिकल है एस फेरिकल ग्लास वैसल है एस सिलिंडिकल नेक इसका जो नेक है वो सिलिंडिकल है ये सिलिंडर के सेब का है देखिए इसका जो नेक दिया हुआ है ये सिलिंडर के सेप का है समझ दिजिए ये ग्लास वेसल इस्फेरिकल है और इसका जो नेक दिया हुआ है ये सिलिंडरिकल है नेक 8 cm long ये जो नेक है यह 8 cm long and 2 cm in diameter इसका जो डाया मीटर दिया हुआ है यह डाया मीटर 2 cm में दिया हुआ है the diameter of the spherical part, spherical part का जो diameter है ये 8.5 cm है ये दिया हुआ है अब देखें by measuring the amount of water it holds इसके अंदर ये जो वेसल है इस वेसल में कितना water hold हुआ है इसके लिए a child find its volume is 345 cm cube कोई child है जो इसका volume find किया है और वो volume 345 cm cube find किया है check whether she is correct talking the talking the sorry taking the above as inside volume sorry as inside measurement तो इसका ये कहा गया है कि उस student ने या जो लड़की थे उसने इसके अंदर जितना water था उस पूरे water का volume find किया और उसने बताया कि ये जो volume है 345 cm cube है तो बताये कि उस student ने उस बच्ची ने क्या सही जवाब दिया कि गलत जवाब दिया यही आप से पूछा जा रहा है और पाई की value 3.14 दिया गया है question आप अच्छी तरह से समझ गये होंगे कि एक इस spherical vessel है जिसका नेक cylindrical है इसमें पूरा water से भरा हुआ है एक student ने इसे internal जो water fill है उसका volume find किया तो उसने पाया कि यह volume 345 cm3 है आप से पूछा जा रहा कि आप बताईए कि उस बच्ची ने उस चाइल्ड ने वो क्या सही volume निकाला कि गलत volume निकाला यही आप से पूछा जा रहा है तो क्या किया जाए हम cylinder का volume निकालने, sphere का volume निकालने, दोनों को add कर दें तो total volume of water hold in this vessel निकल जाएगा तो चलिए सबसे पहले हम cylinder के लिए देखे है cylinder की height दिया हुआ है, वो 8 cm दिया हुआ है इसका diameter 2 cm है, तो अगर यहां से radius find करें तो 2 by 2 is equal to यह हो जाएगा 1 cm 1 cm इसका radius हो जाएगा और यहां पर अगर हम sphere का radius find करें तो sphere का diameter दिया हुआ है, वो 8.5 cm दिया हुआ है और अगर 2 से divide कर देंगे तो इसका half हो जाएगा, यानि radius half sphere निकल जाएगा, spherical vessel तो यह हो जाएगा 8.5 by 2 cm अब 2 से divide नहीं होगा, तो ऐसे ही छोड़ देते हैं हम अब चलिए हम total volume निकाले total volume hold in this vessel let this volume is capital V तो सबसे पहले हम volume find करेंगे cylinder का तो यह हो जाएगा πाई R square यच और प्लस sphere का volume sphere का volume हो जाएगा 4 by 3 πाई और इसको हमने capital R azim किया है तो capital R cube हो जाएगा अब यहाँ पर हम value put करते हैं देखिए यहाँ से कुछ कामल निकल सकता है यहाँ से हम πाई कामल ले सकते हैं और कुछ तो कामल ले नहीं पाएगे तो यहाँ से हम πाई कामल ले लेते हैं तो यह R square यच प्लस 4 by 3 R cube हो जाएगा अब हम इसको solve करते हैं तो πाई की value 3.14 और small R की value 1 1 का square कर देंगे 1 हो जाएगा और height इसकी दी हुई है 8 cm तो 8 हो जाएगा प्लस 4 by 3 और फिर हम यहाँ कर देंगे R cube तो 8.2, 8.5 अब 5.2 का cube करेंगे यह 8.5 by 2 into 8.5 by 2 into 8.5 by 2 अब जड़ा देखे यहाँ 2 into 2, 4 हो जाएगा 4 से 4 cancel हो जाएगा और कुछ तो इसमें cancel होने लाइक दिखने रहा है तो फिर यह हो जाएगा 3.14 1 into 8 करेंगे 8 हो जाएगा और फिर यहाँ multiply करेंगे 8.5 into 8.5 into 8.5 और नीचे गर देखे 3 into 2 है तो यह हो जाएगा 6 अब इसको हम पहले इन तीनों का हम multiplication करेंगे multiplication करने के बाद 6 से divide करेंगे और 6 से divide करने के बाद जड़ाएगा उसको 8 में add करेंगे और फिर 8 में add करने के बाद 3.14 से multiply करेंगे तो real volume of water inside the vessel हमें find हो जाएगा अब देखें 5 into 8.5 हमने किया तो 614.125 आया upon 6 और फिर इसको हमने divide किया तो 102.36 हुआ add कर दिया गया तो 110.36 हुआ और फिर multiplication किया गया तो यह 346.51 cm3 यह नियर ली आया अच्छा अगर इसको हम बिलकुल real value के form में लिखें हैं तो यह 5 तो 5 या 5 से अगर बड़ा कोई number होता है तो उसको 1 assume करके उसके पहले जोड़ दिया जाता है तो यह हो जाएगा 347 cm3 तो देखें क्या हुआ girl child ने जो volume find किया था वो 345 cm3 लेकिन जो real volume आया था वो 347 cm3 आ रहा है तो आप से यह पूछा गया था कि चेक वेधर सी इस करेक्ट आप पताईए कि वो लड़की सही थी कि गलत थी तो क्या हुआ this child is wrong वो उसका answer जो था वो wrong था तो इस बिकार यह जो आपका question number 7 और question number 8 यह दोनो complete होता है इसके साथ साथ exercise 13.2 भी complete होता है और हमें उमीद है कि यह जो दोनो question आपको बताएगा हैं यह दोनो question आपको बहुत अची तरह से समझ में आए होंगे आप video को like जरूर किजिएगा और अगर आप channel पे नए हैं तो channel को subscribe भी किजिए बिल आइकन को भी प्रेस करें और अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत समझ में आती है तो आप हमें comment करके जरूर बतामें और video को maximum student तक सेर जरूर किजिएगा आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद